तो दोस्तो अमेरिका के F-35 fighter aircraft के नाम पे कई सारे record है जैसे कि F-35 fighter aircraft पहला दुनिया का single engine 5th generation के fighter aircraft है इवन ये aircraft पहला ऐसा 5th generation के aircraft है जो export भी किया जा रहा है और साथी साथ अब तक दुनिया में सबसे अधिक मात्रा में बना हुआ 5th generation aircraft भी F-35 है और दोस्तो अब अमेरिका के ये ही F-35 अपने नाम पे और एक record बना चुका है और ये record है परमानू हत्यारों को लेके दोस्तो अमेरिका के F-35 fighter aircraft ऑपिशली दुनिया का पहला ऐसा 5th generation के fighter aircraft ऑप बन गया है जो nuclear strike रोल निवा सकेगा मतलब ये ऐसा पहला 5th generation के fighter aircraft ऑप बना जो परमानू हमला कर सकेगा और से आ सकता है तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सस्क्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए तो दोस्तों अमेरिका के Lockheed Martin Corporation के तरफ से निर्मान किया हुआ F-35 aircraft का total 3 variant है और दोस्तों ये तीनों variant है इन वेरियंटों में F-35A को conventional takeoff and landing aircraft के नाम से पैचाना जाता है जबकि F-35V एक short takeoff और vertical landing aircraft है जबकि F-35C एक carrier based aircraft के नाम से पैचाना जाता है और दोस्तों 21 सेप्टमबर के दिन अमेरिकी Air Force के दो F-35A aircraft को B-6112 nuclear gravity bomb के dummy से लैस किया गया था असल में ये एक final flight test के लिए तयार किया गया था और य अमेरिकी Air Force के F-35 fighter aircraft का पहला ऐसे full weapon system demonstration भी था और इस परिक्षन के बाद अमेरिकी Air Force के तरफ से जानकारी दिया गया है कि finally F-35A अब परमनु हत्यारों को carry करने का शमता रखने वाला aircraft बन चुका है इवेन दोस्तों ये जो test था इसे अब तक joint stock fighter के द्वारा अंजाम दिया गया सबसे महत पूरुन टेस्ट का भी दर्जा दिया जा रहा है वैसे तो इस test में जो B-6112 बॉमों को दागा गया था वो अनार्म्ड मतलब हत्यारों के बिना था पर इसका धमा का अब चायना और रश्या तक शुनाई दे रहा है दोस्तों इस परिक्षन के दर्मियान अ परखा जा सके कि अगर असली बॉम होता तो किस तरीके से कारी रत होता दोस्तों अमेरिकी एयर फोर्स के एयर कॉमबैट कमांड हेट कौर्टर के स्टाटीजिक डिटरेंस और नुकलियर इंटिग्रेशन डिविजन के हेड लिटुनेंट करनल डैनियल जैक्सन के तरफ से इस टेस्ट के बाद बयान देते हुए बताया गया है कि फिफ जिनरेशन की इस फाइटर एयर क्रेफ में परवानू हतियारों के शमता को जोड़ना काफी महत्वपूर्ण था और कन्वेंशनल कई तरीके के हतियारों से लैज ऐसे एयर क्रेफ अब परवानू हतियारों से परवानू हतियारों का ये परवानू हतियारों का ये परिक्षन फिराल अमेरिका के तरफ से ही पब्लिक कर दिया गया है दोस्तों नेवाडा डेजर में स्तित एरिया 51 कई तरीके के अमेरिके सिक्रेट एयर क्रेप्टों का भी ठिकाना है इवेन अफवा ये भी है कि यहाँ पर यूएफो भी देखा जाता है और अमेरिका शाहिद इस शेत्र में एलियन्स की उपर रिसर्च भी कर रहा है दोस्तों फिलाल रिपोर्टों में ये भी बताया जा रहा है कि ये जो टेस्ट कंडेक्ट किया गया था उवासल में 422 और 59 टेस्ट और एवलुएशन स्क्वाडरेन के द्वारा किया गया था नेवेडा में स्टेट टेस्ट रेंज में अंजाम दिया गया था दोनों एयरक्राप्ट को लेके टेस्ट फायरुटों के द्वारा नेल्स एयरफोर्स बेस से उडान भरा गया था और एयरक्राप्टों के इंटर्नल वेपन बे में B612 ग्राविटी बॉम के इलावा 22M120 एमरेम जैसे एर टू एर मिसाइल वी था दोस्त अब चलिए जानते हैं अमेरिका के पास और कौन-कौन सा महत्तुपूरून ऐसे S8 है जिसके द्वारा अमेरिका परवानु हतियारों को दाख सकता है दोस्तों अमेरिका के पास जो तीन बॉंबर एरक्रेफ्ट है ये तीनों एरक्रेफ्ट ही परवानू हत्यारों को कैरी कर सकता है मतलब B2, B1B और V-52 जैसे बॉंबर परवानू हत्यारों को कैरी करने में समढ़त है पर इन तीनों बॉंबरों में B2 ही एक मात्र स्टेल्थ एरक्रेफ्ट है जो परवानू हत्यारों को कैरी करने में सक्षम है दोस्तों B2 के बाद अमेरिका के F-35 ही दूसरा स्टेल्थ एरक्रेफ्ट बना जो परवानू हत्यारों को कैरी कर सकता है लेकिन B2 जहाँ पे एक bomber aircraft है तो उही पे F-35 पहला ऐसा 5th generation के aircraft बना इसके इलावा अगर अमेरिकी Air Force के aircraft को देखा जा मतलब fighter या फिर strike aircraft तो आपको पता चलेगा कि अमेरिकी बेड़े के F-15E Strike Eagle और F-16 CD जैसे aircraft भी परवानू हतियारों को carry करने में सक्षम है पर इन में से कोई भी aircraft ना stealth है और ना ही 5th generation का है दोस्ता अमेरिका के तरफ से जो next generation के bomberों का निर्मान किया जा रहा है मतलब B-21 Rider वो भी परवानू हतियारों को carry करने में सक्षम होगा रिपोर्टों में बताया जा रहा है कि B-21 Rider कन्वेंशनल हतियारों के इलावा थर्मो नियू क्लियर हतियारों को carry कर सकेगा और साती साथ माना जा रहा है कि जल्दी इन aircraft को अमेरिकी बेड़े में शामिल करते हुए पुराने aircraft को रिटार किया जाएगा फिलाल दोस्तो A35A aircraft के द्वारा परवानु हतियारों को दागने का शमता को टेस्ट तो किया गया है लेकिन अभी तक officially ये confirm नहीं किया गया है कि इन aircraft को लेके अमेरिका के तरफ से operational clearance मतलब ऐसे हतियारों को real लड़ाय में इस्तेमाल करने का अनुमती दिया जाएगा कि नही पर ऐसे हतियारों के successful correction के बाद at least ये साफ हो गया है कि अमेरिका अगर चाहे तो थोड़े समय में ही इन aircraft को परवानु हतियारों से last कर सकता है और आवशकता पढ़ने पर इनका इस्तेमाल परवानु हतियारों को दागने के लिए भी किया जा सकता है दोसर रिपोर्टों के मुताविक F-35A Air Capto में B-6112 जैसे gravity bomb को integrate करने के लिए तैयारी अमेरिका के तरफ से साल 2017 से ही किया गया था और करीब करीब 4 साल के बाद अमेरिका को इसमें सफलता मिला है और इवन रिपोर्ट में ये भी वताया जा रहा है कि ये 12 फीट लंबा और approximately 825 पाउंडर एक ऐसा हतियार है जो काफी अधिक effective है दोसर अमेरिका के ये ही gravity bomb के बारे में अगर जानेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये अमेरिका के बेडे के सबसे नए नवले परवानू बॉम है जिसे 2011 से function में लाया गया था जबकि इसके कई तरीके के पुराने version व है दोसर अमेरिका के तरफ से दितिय विश्यद्य के दर्मियान हिरो सिमा और नागा साकी के उपर दागा गया bomb के मुकाबले में ये B612 काफी बड़ा bomb है और इसके घातकता भी काफी अधिक है रिपोर्टों में तो ये वी वताया जा रहा है कि अमेरिका के तरफ से इन bombों शामिल करने का भी इरादा रखा जारा और संभावित पुराने सभी वामों को ये B612 द्वारा replace किया जाएगा कुल मिला के दोस्तों ये चायना और रश्या के लिए अब और एक बड़ा चिंता का विशह बन गया है क्योंकि अब तक माना जा रहा था कि आईदर अमेरिका F F-15 या फिर F-16 जैसे यारक्राप्टों के द्वारा या फिर अपने हाई ऑल्टिटूड बॉम्बरों के द्वारा इस तरीके के मिशनों को अंजाम देगा और दोस्तों आपके जान करी के लिए बता दू कि F-16 या F-15 जैसे यारक्राप्ट जहापे non stealthy होने के वज़ा से आसानी से डिटेक्ट हो सकता है तो वही पे high altitude bomber आकार में बड़ा होने के वज़ा से इसके उपर भी बारी किसे नजर रखा जा सकता है और आज कल के जमाने में जिस तरीके से intelligence sources काम करता है उससे ऐसे यारक्राप्टों के operation के उपर भी काफी बारी किसे ध्यान रखा जा सकत है पर F-35 जैसे fighter aircraft जहां पे आकार में छोटा है तो वही पे stealthy होने के वज़ा से ऐसे aircraft को देख पाना लगवग नामुम्किन है फिलाल रख्या के तरफ से दावात्यों किया जाता है कि रख्या के पास anti-stealth radar है जो कि अमेरिका के F-22 और F-35 जैसे aircraft को देख सकता है पर चायन रख्या के लिए इतना अधिक चिंता का विशाई F-35 और उसमें integrate हुए परवानु हतियार नहीं होगा बलकि इससे अधिक चिंता का विशाई ये चायना के लिए बना हुआ है पर दोस्तों अमेरिका के इस तरीके के कार नामा अब अन्ने देशों को भी 5 जनेरेशन के stealthy aircraft में परवानु हतियारों को integrate करने के तरब आगे बढ़ाएगा वैसे अगर देखे तो रख्या अपने aircraft के द्वारा hypersonic missile को दागने का शमता को अर्जित का रहा है ऐसे में रख्या का next step इसमें परवानु हतियारों को लगाने का भी हो सकता है और चायना भी लगभग अभी इ दोस्तों ये था आज का वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे like कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए और साथ में बना हुआ bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले जैहिंद